कि खामम की इतिहासिक और इनकलाबी धर्ती स्टेज पर मौजूद तेलंगना के लोग प्रिय मुख्यमंत्री स्टिकेट चंदर शिकर राओ जी आमादमी पार्टी के नैशनल कन्वीनर और दिल्ली के करांतिकारी मुख्यमंत्री श्री अर्विन केज रिवाल जी समाजबादी पार्टी के ध्यक्ष और यूपी के एक्स मुख्यमंत्री अखिलेश जादव जी सीपियाई के जनल सेक्टरी दी राजा जी और केरला के मुख्यमंत्री जो बोल कर चले गए हैं और बाकी सभी बी एरस पार्टी के नेतगन और ओफिसर सहबान और इतनी भारी संख्या में यहां पर हमारा होसला बढ़ाने के लिए आने के लिए शुक्रिया आपका एक एक कदम हमारे सरमाथे पर सबसे पहले सबको नमस्कार सस्रीकाल आज एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम देखा जिसमें लोगों की आँखों का चेक अप होता है बहुत बड़े लेबल पर चश्में बांटे जा रहे हैं कि और अच्छा बहुत ही प्रभावशाली प्रोग्राम था जो देखने को मिला बहुत कुछ सीखने को भी मिला लेकिन मैं तेलंगना के मुख्यमंत्री जी को कहूंगा कि अगर इतनी भीड हो तो इसके लिए भी कुछ स्पेशल चश्में बनाएं ताके देख सके हम भी वो दूर तक नजर जाती है तो लोग ही लोग नजर आ रहे हैं यह आपका प्यार है आपने घर से पहला कदम जब इस रैली की तरफ इस फंक्शन की तरफ बढ़ाया वो पहला कदम बदलाओ का कदम था आपका यहां पर आना इस बात का सबूत है कि आप देश को प्यार करते हैं आपको चिंता है कि देश कहां जा रहा है आपको इस बात का घ्यान है कि देश नफरत की राजनीती को बरदाश्ट करने वाला नहीं है ये देश, एक गुलदस्ता है, अलग अलग रंगों के फूल हैं, लेकिन कुछ लोग चाहते हैं, कि गुलदस्ते में सिर्फ एक ही रंग के फूल हों, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, जिस गुलदस्ते में सिर्फ एक ही रंग के फूल हों, उसको ज़्यादा देर देखा लेकिन युवा बेरुजगार है इन्होंने बादा किया था दो क्रोड रोजगार हर साल पैदा करने का वो भी जुमला निकला इन्होंने बादा किया था किसानों की आमदनी दुगनी करने का जुमला निकला इन्होंने कहा था बहुत हुई महंगाई की मार जुमला इन्होंने कहा था पंद्रा लाग घर के खाते में आ जाएगा जुमला तो भारतिय जुमला पार्टी बीजेपी जो है वो देश को मिसलीड कर रही है वो हर चीज हत्याना चाहते हैं ये भी मेरा हो जाए ये भी मेरा हो जाए जिस राज्य में जीतते नहीं हैं लोगों त्वारा वहां पर बाई इलेक्शन त्वारा जीत जाते हैं इस्तीफा दिलवा लो खरीद लो बंदे MLA खरीद लो मल हिम्मत देखो आमाजी पार्टी ने MCD चुनाव में 200 में से 134 सीटें जीती बहुमत है लेकिन फिर भी कह रहे हैं जितनी मर्जी आ जाएं मेर हमारा बनेगा ये क्या बात होई बई ये लोग तंतर है ये तो लूट तंतर है लेकिन इनको ये नहीं पता इनको ये नहीं पता कि वक्त बहुत बड़ी चीज होता है वक्त राजाओं राजाओं से भीख मंगवा देता है वक्त और विखारियों के सर पे ताज टका देता है वक्त वक्त बहुत बड़ी चीज होता है और ये पबलिक है, सब जानती है, लोग जब चाहें आदमी अर्ष पर और उपर जाके ये बीजेबी वालों की तरह हंकार करे, तो लोग कहते हैं आजा बेटा फर्ष पर, बहुत बड़े बड़े उतारे हैं भाई साब, बहुत बड़े बड़े, हकूमत वो करते हैं, जिनका दिलों पर राज होता है, यूँ कहने को तो मुर्गे के सर पे भी ताज होता है, तो हकूमत, लोग जिसको दिल में जगा देते हैं, उसकी होती है, ये छीनी नहीं जा सकती, ये खरीदी नहीं जा सकती, लोगों का प्यार खरीदा नहीं जा सकता, लोगों के प्यार की किसी करंसी में कोई कीमत नहीं है, अबी जब से मैंने होस्वाला है हर 15 गस्त को लाल किला से तत्कालीन परधान मंत्री भाशन देते हैं मैं भी सुनता था आज तक वही भाशन अफसरों का लिखा लिखाया रटा रटाया भाशन लाल किला के सामने से बेलदुगारी पर चिन्ता व्यक्त महंगाई पर थोड़ी ज़ादा चिन्ता व्यक्त आतंग बाद पर सबसे ज़्यादा चिन्ता व्यक्त और पंद्रागस्त खतम मैं उनको कहना चाहता हूँ मेरे देश के बारिसो अगर देश की 130 क्रोड जनता की किस्मत नहीं बदल सकते कम से कम भाषन तो बदल लो अब तो लाल के लिए के कबूत्रों को भी भाषन याद हो गए होंगे कुछ तो नया कर दो नहीं करते अपने आप बारिया आ जाती है लोगों के पास क्यू रास्ता ही नहीं था पंजाब में ऐसी चल ला था पांच-पांच साल की बारियां चल रही थी लेकिन तीसरा तीसरा बदलाव आया आमाधी पार्टी के रूप में 117 में से 92 सीटे पंजाब में आई पहली बार 92 सीटे आई किसी पार्टी की और बड़े बड़े जो अपने आपको कहते थे हमें कुल हरा ही नहीं सकता पूरे का पूरा खांदन हरा दिया उनका बैसा यह पबलिक है और इनका क्या काम है इनका काम है लूटना सब कुछ बेच दिया जहाज बेच दिये एरपोर्ट बेच दिये नदिया बेच दी एलाइसी बेच दी रेलवे बेच दी सिर्फ मीडिया खरीदा वस बाकि सब कुछ बेच चाहे सो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि ये सिर्फ अपनों के बारे में सोचते हैं अपने दोस्तों के बारे में सोचते हैं जनता का कोई फिकर नी इनको अगर किसी नदिया के घाट पर ये बीजे पी बाले बस जाते अगर किसी नदिया के घाट पर ये बीजे पी बाले बस जाते तो लोगों के प्यासे होंट दो बूंद पानी के लिए भी तरस जाते गनीमत है शुकर है कि मौसम पर हकूमत चल नहीं सकती वरना सारे के सारे बादल भी इनके खेतों में बरस जाते सब कुछ अपने लिए ये राज्य भी देदो ये राज्य पालों से तंग राज्य पालों को कहते हैं काम नहीं करने देना सुकूल नहीं खोलने देने केजरिवाल को केजरीवाल अगर चाहे कि मैं टीचरों को फिनलैंड जाके ट्रेनिंग दिल्वा के दिल्ली के बच्चों के लिए लेटस सिक्षा का परवांद करूँगा कहते नहीं जा सकते यहीं रहो और जब बैसे केजरीवाल के सकूलों के बारे में कोई फाइल नहीं आगे बढ़ती कि अच्छे हो जाएं जब ट्रंप की बतनी ने कहा मैंने सरकारी स्कूल देखने हैं तब केजरीवालों वाला स्कूल दिखाना पड़ा क्योंकि पता था उनको कि हमारे वालों में कुछ है नहीं इतरवाला दिखा देते हैं तो यहां इनका यहां इनका भारत का इजंडा सु मैं यही कह रहा हूं काम हो सकता अगर नियत अच्छी हो यहां आए हैं कुछ शीखने आए हैं यह वाला कारेक्रम यह आंखों का क्योंकि पंजाबी में कहावत है दंद गए ता स्वाद गया अक्खा गया ता जहान गया दंद गए तो स्वाद गया आँखें गयी तो जहान गया तो यह प्रोग्राम बहुत ही अच्छा हम तो सीखे गए हैं पंजाब में भी मैं इसी तरज पर शुरू करूँगा सारा प्रोग्राम यह कि अच्छी चीज कहीं से भी सीखी जा सकती है अच्छी चीज कहीं से भी शीख लो यह knowledge-sharing का जमाना है startup का जमाना है दुनिया गाउन बन गई है कहीं से भी कुछ भी सीख लो तो मैं तो आझ आज आपको ये कहने के लिए आया हूँ और बधाई भी देने आया हूँ आपके मुख्यमंत्री जी को जिनों ने संगर्ष किया और तिलंगना के लिए संगर्ष किया और तिलंगना देश में चमक रहा है और देश क्योंकि देश देश जो है वो रंग परंगे फूलों का देश है मैंने पार्लिमेंट में बोला था ये कह रहे थे डिबेट चल रही थी दो दो घंटे के भाशन दे रहे थे बीजेपी बाले इस समाज को ये इस समाज को ये ये बरादरी ये समाज मैंने कहा जी मुझे टाइम दे दीजे कहते टाइम है नहीं मैंने कहा जी 30 सेकंड दे दीजे स्पीकर साथ 30 सेकंड में क्या बोलोगे मैंने 30 सेकंड में बोला 30 सेकंड में मैंने कहा कि लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये कौम को कबीलों में मत बांटिये एक बहता दरिया है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये सब कुछ आगया इतने में यहाँ न पहुंचे रवी वहाँ पहुंचे कभी तो पंजाम में सो महला क्लीनिक 15 अगस्त को बना दिया था 26 अनवरी तक 400 और 500 महला क्लीनिक बन गए सकूलों का काया पल्ट कर रहे है एजुकेशन की तरफ ध्यान दे रहे है क्रप्शन हमने लगभग बंद कर दी और पकड़ पकड़ के इनके कॉंग्रिस के जो क्रप्ट नेता थे वो जेल में हैं और कॉंग्रिस के बारे में तो ये मश्हूर हो गया ऑब कि कॉंग्रिस किसी भी स्टेट में चेहन नहीं है अक्सचेइज है वो तो बस किसी की 2-4 MLA कम है तो कॉंग्रिस से खरीद लो मॉहमत जर्ब और तकड़ा करना है तो इधर से खरीद लो वो तो कॉंग्रिस को तो अपने उफिस पे लिख लेना चाहिए यहां पर लोगों द्वारा जित्ताय गए बिधायक सस्ते रेटों पर बेचे जाते हैं यहालत है उनकी उनका भी उत्रहीं कसूर है इस देश की बरबादी में जो आज कल चल रही है बरबादी तो देश नंबर बन बनाना है बनाना है सब कुछ दिया इस देश को भगवान ने हर किसम का मौसम दिया पहाड दिये नदियां दी कोईला दिया मारूथल पानी समंदर क्या और इतने मेहनती लोग 130 क्रोड बस एक चीज नहीं थी सच्ची नियत वाले नेता बहुत कम दिये हैं कि सच्ची नियत वाली सरकार आगई देश में यही देश नंबर वन बनेगा यही देश नंबर बनेगा और मैं आखिर में मैं दो नारे लगवाऊंगा शीदियाजम भगत सिंग राजगुरु सुक्देव जब अंग्रेजों से साथ लड़ रहे थे जादी के लिए तब वो नारा लगाते थे और उस नारे से अंग्रेजों की महलों की खिड़कियां कांप जाती थी दोनों हाथ उपर करके नारा लगाना है उनकी आत्मा को भी स्कून मिलेगा चलो हैं अभी खमम में लोग जिनोंने हमारा इनकलाब का नारा दिया बुझने नहीं दिया इस दिये में चाहे हमें तेल की जगा अपना खून डालना पड़े लेकिन इनकलाब का दिया बुझने नहीं देना दोनों हाथ उपर उठा कर इन कलव लोगों को अक्सर कहते सुना है जिन्दा रहे तो फिर मिलेंगे लेकिन इस पंजाबी दिल ने कहा है मिलते रहे तो जिन्दा रहेंगे बहुत बहुत हन्यवाद बहुत मुबार्क बाद आपको बहुत बहुत शुक्रिया इनकला पुरेंची अद्बत अगा